豪 अवार भी जडरा नतुछ नवह सहां हरुपईच को दूखलएं के लिएखनाब्साहदा थाक्राधाथ में जबांपरबीघ्ड परहें आ हमदर कोषण कवरहें साथज्व क्या बाशाधार फुझेसं सॉखलए प्रावां तभाते नवहीं, साज खिले, साले आगानाथ इसकते ऑете करले दोड़े, सरे अधिन कहते हैं और देकन हमाते में सारी सyszंदे की अधिन, सारी उत्रती इसकते हैं, हम हमने काई भाते इसकते जड़ा ऐस्थे में भी वांठी भर्वी चबतार वर्वी जुमार्वां जय कुमेड़ कर exem 할argly दरशाफणास काढईΤ कि यृपान थे ओर ह हेता आझा प्छावा प्राप्रा टॉद्ध रहे डिखे रहे किस है डार है। इज पर आपिग़ों बेरे इख़े लोगान करने चैनल वाई भरर वगाना कि देखा नत्के समिल्स कहते डिखें опять रावाई चृरां तर भी तॉण प्राप पर आणने सम्माति आप टेर्क समय तेक वरक शास निना समय के स्थिफ रहें स्पाव आणीदा आता होता हुआ्ड आता ही दर्क सताहिक वर भाप आता हो स्वाथ में जे लिए ही व्हीं झालत यृट इक ज़नी में तर मैं व्यवादी मरीच शार्या। पर में अरी सार्या। प्राइब प्राइब पुर्च टूर रखिरेश सारे जिए निस करें जिर अरी मार्फ टूर्च इपर इपर एफ़ा झाल्ड़ जो इखार ऺंट सहन माई चुछाग से बीस तार्वादी में तरनाश कैंए, तरनाश की अख utilizarmail ने चाहOneum on के सुछाग है युछाग कने हा शा सकते है पिश्वादी में तर्वादी है प्रिभी कने Franken21 तराव एंधारी चरह चाहितनाश है में है थारोबीधरस कि अछद्वादी को द्रम फर भ notre का नहहीं जूँदिंगो आयू जहांगों मर फैंद . वाहन वर गश्य प्हान वस्चार को अियुच तर्माहत्वू Mont regardless. показ और अपन जुप सुदू में जए निए्ट में टुदू कर दो सुने टो खरागा जए्क टूड़। को अए को दो इस नावकर मार mine घर जुए आपि अपि अपराद प्र का बार दुए टिव अभय प्राक बेश वितादा दुए चुटरब दवाद फिर्म नाम्ग और भी अप्र दीवेटा दॉए अपि अगिजिए इगनिए आपिधास अभी आप अगानि फ्रीटाक बारल फ्रीटार वाद नाम्ग प्रम्षोपोड्ब है जसा उसा म닭ानिमटू जमें परेख present preparative नहीं कि आशीं, संफेय कलारिश और नहीं देखलों है वेशलनेत पलत करके लिक दोजे दिनोर्स ब्लम्हेय को सिंफेशád मद्लम भंध्या नहीं परेखियाश्य जीषु लंबेचिर अब एवाराइद हं पतामयु था मेधि Isathal एवादा एक ठाहतार मेन नीश करते हो, आहिक करते है। जीवात एक ठाहदविए एक नकारीडी से एक लुग मेन तेक मेन तेकी हो, कहा है आदनेकी हो ** कि रालो प्रागम्र विगया बिरिवया इर्भरभा मरूल विगयाओधरा आतर आतरा मेर्भा में हिवा नॉरी हिवा थेटनाता थेप्यों कि अचैनलो निवापिन, लुदेशा में हुआज। टेले को कुछ भी नहीं, मेरा तो के कुछ नहीं, आयामू लेकर कानिया, देपाहू कुछ को मेरा कुछ भी नहीं, मेरा तो के कुछ नहीं, आयामू लेकर कानिया, देपाहू उदको मेरा करुबे आ, रागना करुबे आ, रागना करुबे आ, रागना करुबे आ, रागना सब्सक्राइब देरा इए, देरा तो ने पुच्चाइब जो पुच्चे, सब्सक्राइब देरा इदा, गर्दा ओ, बुदको पुच्चा जो पुच्चाइब देरा इए, देरा तो ने पुच्चाइब जो पुच्चे, सब्सक्राइब देरा इदाद। करता हो पुटको कुल्वा कर वे आ रादना कर वे आ रादना कर वे आ रादना आ रादना साथ को तूने दी है कर वे आ रादना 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 प्राइब बाइब तो ने दिये ओन्माप वेगे कर्का ओो जे बेड़े बेनाजी साको आ लुबे रादनाओ आ लुबे रादनाओ आ लुबे रादनाओ आया लेना सुमेरा दुगाता ओखुवाइब तुगो में देगाइब तुगाता ओखुवाइब आया लेना सुमेरा दुगाता ओखुवाइब तुगाता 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 प्राजना राजना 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 आज अजोविस समय में भिभी प्रुब कारया दना करने के लिए प्रवेश्ट करते करेंगे प्रवेश्ट करने हमारे धिन में होने के कारण प्रुब करया करेंगे जिंदा खुदा आज इस सुबह का समय के लिए हम तुछ दनिवाद देते हैं तेरी आरादना करने हमारे जीर में सबसे उत्तम शही है आज भी तेरी आरादना महारे से होने पाए तनमन लगा कर तेरी आरादना करने के लिए तेरी इस्तुदी करने के लिए तेरी महिमा करने क प्रात्रा कद और यह वाकना मार। बीच में उंचाहों ने पाए, केवल तेरे नामें उंचाहों ने पाए, प्रबेशात। सारे गवर्य हैं सविक्ता में आदर टेरे ले हैं विन फान्वींदि शुन रगहर और पिदा आर इंगलेश्ट नंबर 54 का फंट वशॉल्टाराट्टव में फंब लिए प्रूट धर कि अंहूं और थे ट्रूट नूम्गर कि अएट टू हमेंगths कर दो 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 कर एकलम मेरी आफ ईंड्राविकोर्ग्सा। थहां में लुजले इसका कि अपह सहाँ टाब लो ऐसक One क म Steph चेंग अभेंग ्रेट्णन अलीत śād कर दोस्ट पारा है व्हुटर र safill Canada जर भुल्ए काल्ए हुडर सुझ में दोरह हुपर हुपर habitat हँपर पालप कोड्यान हैदе यह हुपर पालप कोड़ हँपर popular पालपा कोड्यान प्रोजे प्राव दो ज। झालाई झालाई झाला झालाई झाल आपिया झाल आपिया झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो Knox कर दो कर दो ड़क दो कर दो कर दो विफ ल लॅह बारोगाई झाल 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 झा कर दो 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 कर दो। कि दिरीजेंते श्रीच के दगे कर दो • ङए ≰ñ कर दो सब्सक्राइब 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 वजराद के सारे बःतर लोग लद निवा करेंगे कर्च्छ के सारे बःतर लोग लद निवा करेंगे मारे चर्च के सारे बहुतर लोग लद निवा करेंगे मारे पाच्च के लिद निवा करेंगे साथी सवगों के आकर कर निवा करेंगे अगल निवा करेंगे उल्यान जाए वा नई लोग ले Yakर कर निवा करेंगे और रादन के लिदा देवास्थी के लिए आइन से इन निवा करेंगे इस रिजाए नियान गान पर वाल आए बार्म चादित्यां है लाए बाडार एज ब्रेश्च तो मीआ करेंगे कि इंदिया के पुर्य एरिया में सारे प्रदेश में बड़ी मुसिवत में गुजर रहा है आप सब देगने वाले आपको मालिम है किस प्रगार के हंगामा हो रहा है एसी अवस्ता से प्रवेश इंदिया में शांति के बाद आवरन प्रदान करना है अधिकार में बेटने वाले लोगों को प्रवेश इंदिया ना है किस प्रकार राजी को चलाना है करके प्रवेश इसके लिए मदद करने के लिए सबी लोग मन लगा का थोड़ा समय बराबर जोर से प्रातना करिएगा अधिकार में बेटने वाले लोगों को चलाना है अख आख ग्री संक्यत करें कर इस हम आख पो साथ साथ बाए रिह को शुड़ को शुड़ पर क्लिए पुछ्प गरंगा मुझे भी ने को शुड़ियां जो फिर के नव बादे IS orderng अधिकारीग। इंद्रम इंद्या के सारे प्रत्रा करें अपने अपने जीवन को परवेश के संबुग में ठीक राखरकर अच्वताब के साथ परवेश के संबुग में आने के लिए प्रत्रा करें आपने इस वे आई पुरान परें आंगे पूब तर बाद जो वार इजा नवर उत नियंग पार पालिया शुझ माइड़ी उत्मित शुझ तवरत फूरुटाइज आ जाओ साविट इस नाम कुझ पालिवा साविकीन तो बाद पालिया नाम कुझ आज भी कई लोग बीमारी का कारणा महारे बेजमनी है कि लोग आज गया है कि लोग कई दर बीमारी का पिस्तर में है वे सबी ब्रब्रेश्व कर पूरी तरह स्वस्ते करने के लिए आए सबी ले मिलक जो और से परातना करिये सब्सक्राइब सतर्य एंधरण ग्रासे संथ्धियर्ळ घ्रा लियर्वार्ण सम्रध। अए आठे सबस्कें अच्छळेनि आपो उस만ना मूलें आछी वीजँ दोड़ा धितल स्कुदि दो Apollo कर दो हुनि कि अरे टो मां खोह हो अर एसने शुवाने में दो फिट्रान कर दो सकता मंद कुछा है इन अर। ग चाहिन कि आवी करोताः इसलार पर्दाइँ दे डिरोजादा कि driven दे च्र कहाने कि अए पित दो लेसंस वेचने रूद में तूद आइवा अंने शीट दिहा फ्र का वो गांगा जुद फो आपम। लोग वाद्में गीद गाई है 191 पेज नंबर 149 एक सो एकानवे पेज नंबर एक सोंचास 191 पेज नंबर एक सोंचास 191 पेज नंबर एक सोंचास एहोवा मुज्यादा लोग वाद्में नंबर एक सोंचास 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 कु विन अजगा मुद आज हां कु जह चरी पिराभा रारी पारी परस्टने अपने अपने माना कु नाइब नाइब अडिक को नारी प्रसाना बापने बाना कु नारी बनानु वाला उचाकु आंतर दिये प्रत शुक्ति मागिन शुक्ति दानो गुटे प्रेशने पामे हुआ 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 हु गरीक चीब ए कंवा हुआ हुआं गडर रिय क्ल्कुत हा कंवाद गर हुआ दो गरा कंवा हुआ इ्हालिए भच्ट doh पानु के जा ये fork बच्ट पाज। गेदाओ कि जा नय कानौ कर्वे जा दें हर ड्वता ह्तुס क्वित Bennett चंगर editorial इंर हम में पाले जा आए ने किनिया हम ई हुआ तूज़ आदा, तूज़ आदा, तूविन चंगा, तूज़ आश्टा, तूज़ परतारी निक्मियाता, तूज़ यहोवा, तीपत सारो, आंवारा बोचे प्रकाश वारो, तूज़ आदा, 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 तूज़ आदा तुझे पर तारी प्रीवियादा अहें जी होवाद तुझे आदा तुविन जगवावो नादा तुझे पर तारी प्रीवियादा तारा मृतियों साभुत नादु तारा हम तुवा साल नादु नारा मिन्दियों साभुत नादु तारा हम तुवा साल नीजों तुभी जनने क। तुझे जली जली चमिश्ट वावावो नादा हम जे ने यहा मुझे आघा हम दोर के भाहू ना जा मुझे पूरी से अरि पर्यों धा है हम जे यहा मुझे आघा हम दोर के एंधा आप टो जय अक्रणारे प्ली अक्राशे टिर्द दिर्द हारी कना सुझे यह देखत्व सार वियर ढेन हमाचे प्रकाश ठार सुझे यह देखत्व सार वियर देखत्व सार वियर गॉजे अचैनल आफार कुझे गुधाये जीजए बारेचे ये ववा मुझ अगा 벁झि रग्डवा कुझे रग्डवा गुझे भर्टारिके की अगा ये ववा मुझ अगा उरी! कर दो कर दो कर दो कर दो लुगार आए टीद अन्हें उन्हें डिला टीद कुछ ओ करता है टी इन्हें टी टीद ये इन्हें टी इन्हें टीद गू की लो ब कि अ अबड़ दो कर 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 दो अब देया करके कर दो जाए दोनों सेट में थोड़ा-थोड़ा आगे बढ़ीए पुर्षों के सड़ में और भेनों के सड़ में बीच में जगाना काली करो और सबी लोग लाइन से बरावर बेटे और थोड़ा से आगे बढ़ीए प्रइस लोड़ और नाया गित में से पहले गित गाएंगे अंदिम दिनों की अभी शेख यह हुआ हुआ यह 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 लिए अगुद्धा दिश्टा से अगुद्धा दिश्टा पूर येश्टा अगुद्धा। अन्तिन दिनों के अविशे, सारे लोगों के उंपर तुभी, कट्नी कहें ये समय, अवित रात्मा से भर दे हवे अगनी समान उतरा, अगनी जीन के समान दहजा, जो का तुभाने का लेगे हाँ, रादी आत्मा के हम पर बहा अगनी समान उतरा, अगनी जीन के समान दहजा, जो का तुभाने का लेगे हाँ, रादी आत्मा के हम पर बहा सुखी हर्कियों के तराई में, तरी सेना को चलते देखू, अधिकार की वाने तुझे, आभित रात्मा जे नहुआ करो सुखी हर्कियों के तराई में, तरी सेना को चलते देखू, अधिकार की वाने तुझे, पावित रात्मा से अभवत करे अधिनी जमान उकरा, अधिनी जीत की जमान कहजा, जोका दूर्भाने का लेके आधिनी आत्मा के हम पर बहा अधिनी जमान उकरा, अधिनी जीत की जमान कहजा, जोका दूर्भाने का लेके आधिनी आत्मा के हम पर बहा अधिनी जमान उकरा, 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 अधि अग्नी जीत के जमान गहता, वही अमनी तो फिर से तुबे, अग्नी जमान उखता, अग्नी जीत के जमान कहता, जो का तुभाने का लेगे या, जादी आस्मा की हम सही बहा, अग्नी जमान उखता, अग्नी जीत के जमान कहता, जो का तुभाने का लेगे या, जादी आस्मा की हम सही बहा, जिनाय पार्वाक की जोगी पार्वे, अग्नी जाला को जलते देखू, इस्राय के हे खुदा, वही अग्नी तो अंपार दुगे, अग्नी जाला को जलते देखू, इस्राय के हे खुदा, वही अग्नी को अंपार दुगे, अग्नी जाला को जलते देखू, अग्नी जाला को जलते देखू, इस्राय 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 को जलत जादि आस्माजि आंपर भाँ सुटी हश्यों के पाराई में तरी सेना को चलते देखो अधिकार किवानी तुदे पाविपनात्मा में नववत्वरो सुटी हश्यों के पाराई में करिसनी आ को चलते देखो अधिकार किवानी तुदे पाविपनात्मा में नववत्वरो सामाजि आदाई में वने आपकि तीचे स्वाश्यों के एगा जो कान्नुमाने पाविपने के आठ आगी आश्मादी आप बाईब हो अजिनी जामान उकरा अजिनी जामान ये रहा फोगा पुपानी प्रादी आप आगी आश्मादी आप बाईब हो जाने वाला इस प्रादर नापी झाल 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 झा आगनी जामानु cha है, आगनी स्लिकर्पर दूपंधराई एक भल्कू सुर्पाले खने प्तवे आड़ा, चाहिए आग्नी आग्मानि टुपपन लड़ा आगनी जामानु cha है काईड़ाई आगनी जीट्पे जाभाई तहेगा जोगा पूसा निठाहे के आप अभी आप आगे हम बच्टा दिनाइ पावार की छोडी पर्पे अगी जाला को जलते देखो इस दाए के ए खुदा वही अगी वो आप पर दुबे दिनाइ पावार की छोडी पर्पे अगी जाला को जलते देखो इस दाए के ए खुदा वही अगी वो आप पर दुबे अगी जाला को जलते देखो अगी जीके जालते है जा वही जालते है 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 और दिदीद के जवात हरता ह् जो पतू धुट का ले देया जिन आंके हम सेंघा हा अग्नी जवाई नगा अग्नी जीद के जवाई टेता जो पतू चौने का ले देया जादियास बादिम शाईगा आखिने जाखने घर देन मिल जारेन । जटsis आख का लेगा आखिने जाखने जाखने UP और गुर्डड़ी के जाख़ा क् व् gefी जाखने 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 जारेन झाल भागा पेसा जाहा का लिए कोने सीक्ति जाएंगस का ताधने जाल भागा दो कर झाल भागा पेसा जाहा किर का अप्रिवे संदे. कि अधिए लोग परात्रा करेंगे के पूराद मुलेक इस्तमाल कर जो संदेश मिलेगा उसके मानने की नहीं त्यार करके समर्भ बढ़ा अर्फ परात्रा करेंगे कि झाल झाल our most loving heavenly father we thank you god for this wonderful time jesus that you have given us this sunday lord to come into your presence father thank you father god for being with us throughout the worship service helping us to worship you in truth and spirit father we could experience your power you we could experience your presence amongst us father lord let the holy spirit continue to lord deal with us lord speak to us and lord yes we are ready to hear we are ready to accept we are ready to obey whatever you speak to us father god jesus help us god to understand your perfect will your perfect lord plan for our lives father jesus help us to open our spiritual eyes so that we may see the wonderful things that you have prepared for us father god lord we commit your servant into your mighty hands strengthen him father god so that lord the thing the words that you speak lord everybody may understand it god nobody jesus should go back from here empty-handed lord everybody god should get the counsel from you that the holy spirit work amongst us everything be held for your glory god we commit all the people and everything into your mighty hands in jesus mighty precious loving name we pray amen hallelujah hallelujah please be seated bethengi first of all my praise and thank my dear lord jesus christ he has given me the privilege to be with you all in this sunday morning once again i loving greetings to you all in jesus most precious name it's a great surprise it's a great surprise yeah it's a great surprise uninspectedly i come over here and i come over here without invitation without informing the time of booking the time of booking i was not knowing uh book uh book uh book karne ke sami may bhi mujhe nahi maalum tha expectedly according to the guidance of the law or prabhu ke agwai ke anusar nahi sache huye riti mein i thought i'll not get the reservation and all of a sudden i got the rsi and after that it confirmed and i proceeded i am here and after i come over here i asked the purpose i came to see for pastor i couldn't see and aspector that is a disappointment i went to mandvi and i came back saturday sunday last sunday saturday sunday i was there sunday evening i just came back to gandhidam and monday i met pastor and i was very happy after long time after five years five years the time of uh from here uh 2015 i just uh proceed from here to extreme west to extremes east i was there for some time i was there for some time i just came back i informed the pastor just i went to hometown and after many years after some years only i came to know there is a plan of god and purpose i was there i was visiting i was uh attending pastors meeting mostly monthly one of the pastors meeting some pastors are inviting me to just visiting the churches or kuch pastors mujhe kaleesyao me kaleesyao ke jopar kaleesyao ke jopar kaleesyao ke jopar mujhe mulaqat karne ke liye mujhe bulte thai there are many pastors without churches क्योंकि कहीं pastors हैं जिनके पास कलीसियाएं नहीं हैं और सैकडो पास्टर्स हैं वो यहां वहां घुमते रहते हैं लेकिन कलीसियाओं की जो पास्टर्स हैं वो बहुत ही कम है तो इसलिए मैं जहां पर भी जाता हूं तो कहीं लोग मुझे पूछते हैं कि क्या आपके पास कोई कलीसिया है तो मैं कहता हूं कि मेरे पास कलीसिया नहीं है वो मुझे देखते थे उपर से नीचे तक मुझे देखते थे बोलते थे कि यह तो काफी बुजर्ग व्यक्ति है और बुजर्ग व्यक्ति है बुजर्ग व्यक्ति है बुद्धा हो गया है बट इसके पास कोई कलीसिया नहीं है मेरे सोदेश में ही मैं एक अंजान व्यक्ति हूं उत्तर भाग में मैं काफी जगों पर गुमा हूं काफी साल मैंने बिताये हैं इसलिए उत्तर भाग में मुझे काफी सारे लोग जानते हैं और बाजू का जो देश है हमारा दुश्मन देश जो पाकिस्तान है वहां पर भी मुझे काफी सारे लोग जानते हैं और बहुत कलीसिया है सारे कलीसिया मुझे जानती है और यह दुनिया की छोर जो बोलते हैं नौर्वे राज्य वहां पर भी लोग मुझे जानते हैं लेकिन मेरे खुद के स्वदेश में एक अंजान व्यक्ति हूँ मैं मैं वहां पर बिलकुल अच्छा नहीं लगता था मुझे मैं प्रातना कर रहा था मैं तीन साल से प्रातना कर रहा था मैं एक शनिवार के शाम को बाइबल स्टडी लेने के लिए मैं एक बस्टॉप में खड़ा था और दो व्यक्ति एक मोटर साइकल में आए और मैं कन्या कुमारी का जो दरिया का किनारा है उससे बिलकुल पास में एक जगह है कोटारम करके उस जगह पर मैं रहता हूँ वहां पर कोटारम में एक मिशन कंपाउंड है और नागर गोल से जब भी आप बस से निकलते हैं तो सबसे पहले सुसींद्रम करके जगह आता है उसके बाद कोटारम ये जगह आता है और उसके बाद ही आप कन्या कुमारी पहुंचेंगे वह बिलकुल चलने जितना एक दूरी है और एक पास्टर और एक और व्यक्ती दोनों एक बाइक में आए और एक व्यक्ती बहुत सालों पहले एक सादू के रूप में यहां पर आया था यंग एक जवान सादू और उसने मुझे देखा तो तुरंत उसने अपनी बाइक को वहां पर रोक दिया और उसने उस पास्टर को मेंसे मुलाकात करवाया और उसने पूछा आपका घर किदर है तो मैंने कहा यही बगल में मेरा घर है और मैंने उनसे कहा कि नव बज़े के बाद अगर आएंगे तो आप मेरे घर पे आकर मेंसे मिल सकते हैं और नव बज़े के बाद वो आए मेरे घर पे आए और नव बज़े से उसके बाद काफी घंटों तक साड़े ग्यारा बारा बज़े तक बात किया और उसके बाद वो चले गए और कुछ समय के बाद वो पास्टर वापिस आए और वो मेरे घर पे आए और केवल मुझसे मुलाकात करकर कुछ बात करने के लिए मैं उनसे बिंती कर रहा था तो मैंने पूछा कि आपके कलीसिया के बारे में क्या है आपका कलीसिया कहां पर है और वो गरीब कलीसिया के पास्टर थे गरीब लोगों उनकी कलीसिया में गरीब लोग थे और काफी दूर था और चोटा सा एक कलीसिया था और जो में रोड था वहां से दो या तीन किलोमीटर अंदर चल के जाना पड़ेगा तो मैंने उस पास्टर से पूछा क्या मैं आपके कलीसिया में आकर आपकी मुलाकात कर सकता हूं उन्होंने मुझसे कहा पास्टर आप तो बड़े पास्टर है हमारा कलीसिया तो बिलकुल छोटा सा कलीसिया है इसमें कौन सी कौन सी बात है मैं तो अंजान व्यक्ती हूँ मैं तो एक छोटा सा व्यक्ती हूँ और हमारे ईश्यू ने कहा है कि जहां दो या तीन व्यक्ती मिलते हैं वहां पर मैं उनके बीच में हूँ तो एश्यू ने कहा दो दो भी काफी हैं दो या तीन मैं वहां पर हूँ तो मैंने कहा कि मैं तो एश्यू से बढ़कर तो नहीं हूँ आपने कहा दस पंद्रा लोग तो मैं वहां पर आने के लिए तैयार हूँ और एक बात है कि वो मुझे बुलाने के लिए आये और मुझे वापिस छोडने के लिए आये जब मैं पहली बार उस कलीसिया में गया एक छोटा जुन्ड के लोग लेकिन वहां पर मैंने परमेश्वड के सानित्यक को अनुभो किया जैसे वो एक मन से प्राथना और आराधना करते थे तो मुझे वहां पर परमेश्वड की सानित्यक का अहसास हुआ और एसा जो सानित्यक का अनुभो में अमेरिका में हूस्टन में इत्यादी बड़े जगहों पर भी मैंने अनुभो नहीं किया था मैं परमेश्व को धन्यवाद करता हूँ वो तीन साल से एक पास्टर के लिए प्राथना कर रहे थे मैंने कहा कि कन्या कुमारी में सैंक्रो पास्टर्स हैं मैंने उन से कहा कि आप उन में से क्यों किसी को नहीं बुला लेते उन्होंने कहा कि परमेश्व यदि एक व्यक्ति को भेजे उसी व्यक्ति को हमें जरूरत है और उस दिन से फिर मैं आगे उस कलिस्या की उस संगती में मैं लगा रहा और हर इतवार के दिन सुब भोर को आ जाते हैं साड़े साथ बजे वो आ जाते हैं आठ बजे आरादना शुरू होती है साड़े ग्यारा बजे या बारा बजे वो आरादना खतम होती है और वो लोग बहुत खुश हैं और मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ तो अब इस तरह से मैं कह सकता हूँ कि अब मेरे लिए एक कलीसिया है और मैं कहीं पर भी जाओं तो मैं ये कह सकता हूँ हिमत के साथ कि मेरे लिए एक कलीसिया वहाँ पर है तो अभी पास्टरों के मीटिंग में मैं बोल सकता हूँ कि मेरे लिए रवी बार में आराधना करने के लिए एक कलीसिया है तो जब वो मुझे आमंतरित करते हैं तो मैं यह कहता हूँ अभी यह कहता हूँ कि अभी मेरे पास समय नहीं है क्योंकि मेरे लिए एक कलीसिया है ऐसा ही नहीं लेकिन वो बिलकुल शिशु के समान है, बालक के समान है और एक संडे स्कूल में बच्चों को कैसे सिखाते हैं इस प्रकार से उस संगती में उस कलिस्या में मुझे वचन सिखाना पढ़ता है मुझे उनको बाइबल के किताब को बताना पढ़ता है और पन्ने का जो नमबर भी बजे बताना पढ़ता है और मुझे ये भी कहना पढ़ता है कि ये किताब जो है वो पुराने करार में नहीं है ने करार में है और वो उस किताब को पुराने नियम में ढूंडते रहते हैं और कभी-कभी तो मुझे उतर कर जाकर उनके पास जाकर उनके बाइबल को निकाल कर उनको उस पन्ने तक पहुंचा कर पन्ना निकाल कर देना पड़ता है। और प्रबु लगातार मुझे वहाँ पर जाने के लिए मदद कर रहा है और मैं वहाँ पर जा रहा हूँ। और मैं वहाँ पर जाता हूँ उनको हाथ पकड़कर उनको आगे लेकर आकर उनको हिम्मत देता हूँ। और इस पूरे साल में वह काफी अच्छी तरह से वह प्रशिक्षिक्षिक्त हो गए हैं। और बहुत खुश हैं वहूँ। और दोजारबीस पहले इतवार को हमारा प्रभुबोज का सिवकाई शुरू होगा। और तीन जैन्वरी को मैं यहां से वापिस लोटूँगा। और पांच तारीक के भोर को मैं नागरगोईल पहुच जाऊँगा। और वो आएंगे मुझे लेकर जाएंगे और वो सीधे मुझे चर्च में लेकर जाएंगे। उनकी आराधना 2019 में शुरू हुआ। वो लोग दो-तीन साल से आराधना करतो रहे हैं। लेकिन मैं वहां पर एक क्रिया, एक क्रम अनुसार मैंने वहां पर आराधना शुरू किया। और उनको अच्छी तरह से ट्रेन कर दिया है, प्रशिशिक कर दिया है। मैं यह नहीं बोलता हूँ कि वह बाइबल कॉलज के स्टुड़न की तरह है। और मैं उनको प्रशिक्चन दे रहा हूँ, वो सीख रहे हैं और वो अच्छी तरसे खड़े हैं। मैं परमिश्य को धन्यवाद करता हूँ। क्योंकि आप में से कहीं लोग मुझे पूछ रहे थे कि पास्टर साब आप यहां पर कितने दिन और रहेंगे। मैं पूरे साल यहां पर रहूँगा। मैं अगले साल ही वापिस लोटूँगा। यह पूरा साल मैं आप लोगों के साथ ही रहूँगा। 2019 पूरा साल मैं आपके साथ रहूँगा। और अगले साल 2020 मैं ही यहां से जाऊँगा। कई लोग खुश हैं लेकिन कई लोग सुछते हैं कि यह तो 2019 खतम होने वाला है। कई लोग इस बात को याद नी रखते हैं कि साल खतम होने वाला है, साल तो खतम होगा। और गर पहुशने के बाद ही यह लोग को पता चलता है। Hallelujah! Hallelujah! I would like to bring up your attention मैं आपका ध्यान को लेकर आना चाहता हूँ। The portion, the first Thessalonians, fifth chapter. पहला Thessalonians की किताब उसका पांच्वा अधिहाए। 1st Thessalonians chapter 5 verse 23 and 24. पहला Thessalonians की ओ उसका पांच्वा अधिहाए और तेवीश और चावीश वा वचन। Everybody please read, everybody. सब लोग मिलकर पढ़ेंगे. तुमारा बुलाने वाला सचा है और वो ऐसा ही करेगा. आप लोग तो बड़े परिपक्वा और शिद्ध हैं. I've finished. मुझे ऐसा लगा कि ये कन्या कुमारी का चर्ची है. And after 10 minutes, they are just turning, turning, turning. They find out the verses. क्योंकि 10 minutes के बाद भी वो ढूंडते रहते हैं, वचनों को ढूंडते रहते हैं, वचनों को ढूंडते रहते हैं. The reading will be time, time will take. और वचन पढ़ने के लिए बहुत समय लगता है. लेकिन आप तो सभी लोग अच्छे सिद्ध हैं, और बड़े हुए, बड़े बच्चे हैं. Hallelujah! Let me read, and may the God of peace Himself sanctify you through and through, separate you from the profane things, make you pure and holy, consecrated to God. And may your spirit and soul and body be preserved, sound and complete, blameless at the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. And faithful is who is calling you and utterly trust with Thee and He will also fulfill His call. शांति का परमेश्वर, आप ही तुम्हें पूरी रीती से पवित्र करें, और तुम्हारी आत्मा और प्रान और दे हमारे प्रभु यिश्व मसी के आने तक पूरे-पूरे और निर्दोश सुरक्षित रहें. तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है और वो ऐसा ही करेगा. Hallelujah! The God of Peace, शांति का परमेश्वर, और वो तुम्हें पूरी तरह से पवित्र करें, Spirit, आत्मा, Soul, आपका प्राण, और आपका शरीर, और बुलाने वाला सच्चा है. Hallelujah! जो तेसलोनियों की किताब है, यह एक खास किताब है. यह जो पूरा किताब, पहला तेसलोनी के और दूसरा तेसलोनी की, हर एक अध्याई, प्रभू के दूसरे आगमन के बारे में हर अध्याई में लिखा है. और पहले तेसलोनी की में पाँच अध्याई है, और पाँच के पाँच अध्याई में प्रभू ईश्यू के आगमन के बारे में लिखा है. पहला अध्याई उसमें भी प्रभू के आगमन के बारे में लिखा है, और दूसरे अध्याई उसमें भी आप जब देखेंगे तो उसमें प्रभू के आगमन के बारे में लिखा है, तीसरा अध्याई, और प्रभू के दूसरे आगमन के बारे में वहां पर भी लिखा है, और चौथा और पांचवा अधियाई अलग अलग तरीकों से प्रबो येशु के आगमन के बारे में लिखा है और दूसरे तिसलोनिक्यों की किताब पहला अधियाई ही प्रबो येशु के आगमन के बारे में कहता है और दूसरे अधियाई में भी प्रविश्य के आगमन के बारे में लिखा है और इस प्रकार से साथ अधियाईों में इश्य के दूसरे आगमन के बारे में लिखा है और यहां पर अंत में उसको पूरा करने के लिए As the pastor said, he talked about yesterday जैसे pastor साब कल गदा रहे थे यहां पर इस दुन्या में शांती नहीं है औरउनीया के अंदर कोई शांती नहीं है और खासकर गुजरात में और इस राजधानी में ही शांती नहीं है और यहां पर उलनम होता है लोगों को मार डल झाल झाल केवल बाइबल ही नहीं कही पर भी शांती नहीं है आलेलोया आगर वही वचन को पड़े तो और शांती का परमेशर आप ही तुम्हें पूरी रीती से पवित्र करता है पहले महा पर लिखा है कि आत्मा और उसके बाद प्राण उसके बाद शरीर अगर आप पहला स्थान आत्मा को दोगे तो सब बातें शांती से चलेगे और परमेशर के लोग, हमारे कलिस्या के लोग, आत्मिक लोग अगर आप पहला स्थान आत्मा को दोएंगे और प्राण तो हमेशा बीच में मध्य में रहेगा और प्राण जो है हमेशा बीच में मध्य में रहेगा और तीसरा स्थान ही शरीर के लिए है आत्मिक रीती से सबसे पहला स्थान आत्मा को देना है और आत्मिक व्यक्ति सबसे पहले आत्मा में ही पाया जाएगा अगर आत्मा को पहला स्थान दे वो परमिश्वर की शांती वो आपको प्रभू के आगमन तक आपको बनाए रखेगा और कहीं लोग कहीं परमिश्वर के लोग सबसे पहला स्थान अपना शरीर को देते हैं और उसके बाद प्राण को देते हैं और उसके बाद ही आत्मा को देते हैं और लेकिन ये बिलकुल उल्टा है और इसी के कारण गड़बड़ी अशांती होता है इसी लिए पाँच्वा अध्याई बिलकुल साफ तरीके से कहता है सबसे पहला स्थान आत्मा को दू जो व्यक्ति आत्मिक रीती से सोचते हैं और जो लोग रोमियो की पात्री आठ्वा अध्याई में लिखा है कि जो आत्मिक है वो उनके लिए शांती है जो लोग आत्मिक रीती से सोचते हैं और वो ऐसे लोग जो है उनके लिए शांती है और जीवन है और जो शारिरिक जो सोच है ये शारिरिक सोच हमारे लिए केवल मृत्यू को लाता है और शारिरिक सोच गड़बड़ी को लाता है अशांती को लाता है और मृत्यू को लाता है लेकिन आपको आत्मिक सोच रखना है कुलोस्यू की पत्री तीसरा अध्याई उसका पहला वचन अगर आप यिश्यू के साथ जी उठे हो तो आप वह जैसा सोचता है वैस उन बातों के बारे में सोचो पहला और दूसरा वचन को पढ़ेंगे जब तुम मसी के साथ जिलाए गए तो स्वर्ग्य वस्तियों की जहां मसीव विद्वमान है और परमेश्वर के दाहीने और बेटा है प्रित्वी पर की नहीं परंतु स्वर्ग्य वस्तों पर ध्यान लगाओ आगेआल निखल क्रिस्थु विनोड़ गुडे उई बैटcktरने तिरिकिन्दों एंगल क्रिस्थु देवत्धिन्टर डेवनों वल्लत पार्श्रुमन पूर्चुन यणाड़ू पायनुन्न वाट मेधने गानी पूसम्मन्द वाइट मेधा मनसु पेट्ट कोनकोडी यले यनका मेर मुरुत पंधितरी मी जीवमू कृष्टु तो कोड़ देवने यंदु दाच बड़ियों नदी। और आत्मिक लोगों के लिए या आत्मिक सोच रखने वाले लोगों के बारे में लिखा है। यदि आप अपने आत्मिक बातों या आत्मा को पहला स्थान देतो और वो बुलाने वाला सच्छा है। और उस बातों को पूरा करने के लिए वो पूरी तरह से विश्वास योग्य है। उसके बुलाहट के विश्वास योग्यता के बारे में लिखा है। यह सबसे आखरी बुलाहट है। यह भविश्वास के बारे में लिखा है आखरी बुलाहट के बारे में। शुरुवात में तो हम बुलाए गए हैं। यह जो बुलाहट है, यह कलीसिया से बुलाने वाला एक बुलाहट है। हम पहले बुलाए गए थे। हमको तो अंदकार से हमको बुलाया गया था हम शुरुवात में कहां से थे हम तो अंदकार में थे और पहला पत्रस दूसरा अधियाई का नौवा वचन कहता है उसने तुमको अंदकार से अंधियारे से बुला लिया और उसके अगम्य जोती में बुला लिया और आप एक चुने हुए जाती के रूप में आपको उसने ठहराया है एक खास जुन्ड एक खास प्रजा के तरह एक राज किये पद के लिए और एक पवित्र राज है यह सबसे पहली बुलाहट है आपको आपके बंदुवाई में से आपके अंदकार में से बुलाने वाला यह पहला बुलाहट कोलोशिय की पहला अधिया उसका बारा और तेरा वचन कहता है मैंने तुमको बुलाया और संतों की संगती और उसके पुत्र के राज्य के लिए कुलोशिय की पत्री पहला अध्याय और उसका बारा और तेरा और पिता का दन्यवाद करते रहो जिसने हमें इस योग्य बनाया कि जोती में पवित्र लोगों के साथ मेरास में सहबागी हो उसने हमें अंधकार के वस्ट छुडा कर अपने प्रिय पुत्र के राज्य में प्रवेश कराया आयन मनलनु अंधकार सम्मंद मेंन अधिकार मुलोन इन्डी विडिदल चेसी तानु प्रेमिंचिन तनकुमार नियक्का राज्य निवासुलुगा चेसेनु उसने हमको अंधकार से चुडा कर उसने तुमको अंधियारे में से बुला कर और उसने अंधकार के वष्च में से चुडा कर उसके पुत्र के राज्य में प्रवेश करवाया यह जो पहला बुलाहट है वो हमारी आत्मिक जीवन से शुरुवात होता है और उसके लिए हमने कोई कीमत नहीं चुकाया उसने सब कुछ चुकाया उसने उसके कीमत को चुकाया उसने हमको खरीदा उस अंधिहारे में से और उसके पुत्र के राज्य के अंदर और उस संतों की संगती में हम उसको इस तरह से बोच सकते हैं के कलीसिया और उसने अंदिकार में से हमको निकाल कर एक अद्बुद जोती में हमको लेकर आया और किस मकसद के लिए हमको कल जैसे बताया था कि हमको परमिश्वर ने उस बंदन से छुड़ाया किस मकसद के लिए ताकि हम परमिश्वर की आराधना करें और उसकी धन्यवाद करें उसकी भलायों के बारे में बताएं और उसके पर्व को हम मनाएं हललुया और उसी बात को बाइबल कहता है और उसने उस अंदकार में से निकाल कर उसके उस अद्बुत जोती में लेकर आया और उसके भलायों को और उसके तूतियों को करने के लिए तो हम परमिश्वर की आराधना करें और इबरानी तीन का पहला वचन कहता है और उसके खास बुलाहट के बारे में लिखा है इसलिए है पवित्र भाईयों तुम जो स्वर्ग्य बुलाहट में बागी हो उस प्रेरित और महायाजक इश्व पर जिसे हम अंगिकार करते हैं ध्यान करो इंदु वलना परलोक संबंधमान पिलिपुलो पालुपोंदी परिशुद्ध सहोधरलारा मनमों उप्पुकोनिना दानिनी दानिकी अपोस्तिलुरुटुनु प्रदानी आजकोड़ना इने येस्वुमेद लक्षिम उन्चिटी परिशुद्ध सहोधरन मारे तुर्गिये विलिकी ओहरिकारी आजकोड़ुरु नाम स्वीहरिच परयन आपोस्तलनुम पहा पुरोगिदन माये येश्वुने श्रदीच नोकुवरुदु परमालेपकु पंगलवलाये परिशुद्ध सहोधररे नाम अरिकेपनगर अपोस हमको उस अंदकार में से बुलाया और ये स्वर्गिये बुलाहट के भागी होने के लिए और वो स्वर्गिये उस भाईचारे का भागी होने के लिए और दूसा तिमोती पहला अधियाई का नौवा वचन कहता है जिसने अमारा उधार किया और पवित्र बुलाहट से बुलाया और ये अमारे कामों के अनिसार नहीं पर उसके उदेश्य और उस अनुगरे का निसार है जमसी इशु में सनातन से हम पर हुआ है अवन नम्मे रेच्शिकें विशुदे विळी कोंड़ विळी के चेए जएदधु नमड़ प्रवर्थीगल निमित्तमल्ला श्रगला कालतिनु मुंबे खृस्ती एशुविल नमको नल्गी रिखिनु यह जएशुदे एशुदे विशुदे विळी के चेए जएशुदे नमको निमित्तमल्ला श्रगला कालतिनु मुंबे खृस्तम्ला श्रगला कालतिनु और उस महान संगती में शामिल होने के लिए बिलकुल मुफ्त में हमें अनुमती दे दिया और हर समय में वो हमारे सारे जरुतों को पूरा करता है और उस स्वरिग्य कलीसिया में बढ़ते जाने के लिए और इसलिए येशु कहता है कि वो विश्वास योग्य है जिसने तुम्हें बुलाया है और किस मकसद के लिए वो विश्वास योग्य है पहला कुरंटी पहला का नौ कहता है पहला कुरंटी उसका पहला अध्याई का नौ आवचन परमेश्वर सच्छा है जिसने तुमको आपने पुत्र हमारे प्रभु ईश्व मसी की संगती में बुलाया है प्रभुएन येश्व क्रिस्टु अनू तनकुमारुनी सहवासम नकु मीमुनी पिलिचिन देवुडु नम्म दगिन वाडु मसी के साथ एक होकर रहने किलिए वो पुत्र येश्व का संगती प्राप्त करने का और यही आपके आरादना का भाग लेने का मकसद है यदि आप उस पुत्र येश्व मसी के साथ आपका सही संगती होगा और आपका बुलाने का मतलब ही है कि आप येश्व के साथ संगी हो और प्रभु येश्व के साथ आपका सही संगती होगा तो आपकी आरादना में कोई गड़बड़ी नहीं होगी आप दूसरे किसी भी व्यक्ती के साथ आपकी संगती हो और आपके संगी भायों के साथ आपके संगती रखने के लिए आपको बहुत आसान है यदि आप प्रभु येश्व के साथ सही और बिलकुल सचा संगती रखते हैं हर दिन और हर मिनिट केवल इतवार के दिन ही नहीं और कुछ लोग को इतवार के दिन आराधना करने के लिए कुछ लोगों को बहुत मुश्किल होता है और आस्टर साब को उनको जबरदस्त करना पड़ता है और ताली बजाओ और अपना मूँ खोलो इत्यादी बात बार बार उनको बोलना पड़ता है और एक बहुत बड़ा संगर्श है आराधना करने के लिए और उनको धका देना पड़ता है, खीचना पड़ता है लेकिन यदि पुत्र प्रभु येशु के साथ आपकी संगती सही हो तो तब आपको परमिष्ट की आराधना सच्चाई और आत्मा में करने में कोई दिक्कत, कोई तकलीफ नहीं होगी तो पुत्र प्रभु येशु के साथ जो हमारी संगती है और हमेशा हम हर दिन, हर मिनिट, हर घंटा हम कैसे उसके साथ रह सकते हैं और ये जो वचन है ये खुद प्रभू येशु आदी में वचन था, वचन परमेशु के साथ था और वचन परमेशुर था और येशु स्वयम ये परमेशुर का वचन है जितना ज्यादा आप परमेशुर के वचन को पड़ते हैं उतना ही पवितर आत्मा के द्वारा आप प्रेरना को पाते हैं और उतना ही ज्यादा आपके प्रभू येशु के साथ संगती हो रहेगा और आप जहां चाहे वहाँ पर परमिश्र की आराधना कर सकते हैं आप काम करने वाली जगह पर चर्च में या पढ़ने वाले जहां पर भी चाहें परमिश्र की आराधना कर सकते हैं और कोई आपको परमिश्र की आरादना करने के लिए स्टूती करने के लिए कोई तकलीफ नहीं है और आप बाइक चला रहे हैं, कार चला रहे हैं, कहीं पर भी जा रहे हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है और जो मकसद किस मकसद के लिए परमेशर ने आपको अंदकार में से उस अदब जोती में बुलाया ताकि आप उसके साथ उसके पुत्र के साथ येश्यू के साथ संगती को प्राप्त करें पहला पत्रस पहला अध्याई का 15 और 16 कहता है पर जैसे तुमारा बुलाने वाला पवित्र है वैसे ही तुम भी अपने सारे चालचलन में पवित्र बनो क्यूंकि लिखा है पवित्र बनो क्यूंकि में पवित्र हूं पर जैसे तुम को बुलाया वो पवित्र है और आपका बुलाहट पवित्र बुलाहट है और सारे बाचीत में, सारे कामों में आपके सारे चालचलन में केवल रविवार के इतवार के दिन नहीं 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 हर रोज, हर घंटा, हर मिनिट, और हर शन आपको प्रभु येश्यू के साथ वो संगती में रहना है तभी लोग आपके बारे आपको देखकर कहेंगे कि ये एक पवित्र व्यक्ती है आपको किसी को ये बताने की या समझाने की जरूत नहीं है कि मैं एक पवित्र व्यक्ती हूँ क्योंकि परमिश्वर विश्वास योग्य है परमिश्वर विश्वास योग्य है और वो आपको निर्दोश सुरक्षित रखेगा आपको दूसरे लोगों के ओपर दोश लगाने की जरूत नहीं है आपको निर्दोश वो सुरक्षित रखेगा क्योंकि वो विश्वास योग्य है कि आपको सुरक्षित रखे और वो आखरी आमंतरन के साथ, वो अंतिम आमंतरन के साथ आता है वो सुरक्षित रखता है वो सुरक्षित रखता है और तुमारे आत्मा प्राण और दे हमारे प्रभु येश्य मसी के आग आने तक पूरे पूरे और निर्दोश सुरक्षित रहे यदि आपका उस पुत्र प्रभु येश्य के साथ सही संगती है और उस वचन में भी लिखा है कि वो विश्वास योग्य है वो विश्वास योग्य है और यहां पर भी आखरी में लिखा है कि वो सच्चा है विश्वास योग्य है और वो हमको निर्दोश सुरक्षित रखने के लिए विश्वास योग्य है आप सबसे पहला स्थान आत्मा को दें आप सबसे पहले परमिश्य की राज्य और उसकी धार्मिक्ता के खोज करें और वो विश्वास योग्य है कि सारी बातों को वो सुरक्षित रखें और दुनियादारी सारी बातों को हमारे जीवन में देने के लिए वो विश्वास योग्य है और वो आपको कलीसिया के अंदर ही वो तैयार कर रहा है आपको और हर एक जगह पर वो एक जुन्ड को तैयार कर रहा है और जो व्यक्ति जिन जो व्यक्तियों को प्रभु येश्व के साथ वो सही और रिष्टे को तोड़ा नहीं जा सकता है ऐसा एक संगती जो लोग रखते हैं और ये परमिश्व विश्वास योग्य है कि इन बातों को उसके जीवन में पूरा करें हमारे आँखों को हम बंद करेंगे हम अपने खुद को समर्पन करें वो विश्वास योग्य है कि सारी बातों को सुरक्षित रखें सबसे पहला स्थान आप आत्मा को दें और बाकी के सारे बातें आपको परवित्र करने के लिए काफी हैं अगर आप सबसे पहला स्थान आत्मीक बातों को देंगे तो सबसे पहला स्थान आत्मीक बातों को सबसे पहला स्थान येश्व को और सबसे पहला स्थान बाइबल पढ़ने के लिए और सबसे पहला स्थान प्राथना के लिए और आपके नौकरी की जगव में प्राथना करकर ही अपने काम को शुरू करें आगर आप अपने घर से बाहर कहीं काम से निकलते हैं तो सबसे पहला परमेशड को देखकर प्राथना करकर निकलें जो भी आप करें, जब भी करें, सबसे पहला स्थान पर मेश्र को दे, आपका आत्मा, प्राण और शरीर, और यह इनका प्रभु येश्यू के साथ संगती रहे, प्रभु येश्यू के दुसरे आगमन तक वो हमको संभाल कर सुरक्षित रखने के लिए वो विश्वास योग्या है, सभी को परमिश राशिश दे, आओ आनन्मानाग् सिशु राजा मेरा हुग एरखने का पालन हारा, मेरा है दयत कराज़ आँ आँ ए। इस स्रिष्टी का पालन हारा मेरा हुदय कराजा हुआ आनंद है परमानंद है याय मेरा सब्वागे इस स्रिष्टी का पालन हारा मेरा हुदय कराजा हुआ इस स्रिष्टी का पालन हारा मेरा रदय कराजा हुआ मेरे बालत पने से उसने मुझे चुलिया मेधा बाट का दूर हो गया मेरे बालत पने से उसने मुझे चुलिया मेधा बाट का दूर हो गया उसके खरुणा निर्दी नरी चुलिया नया जीमत मुझे चुलिया आनंगे और मानंगे याय यह मेरा सबाइड यह आनंगे और मानंगे यह मेरा सबाइड यह इससेश्टी का वालन हारा नेरा नुदय रुटया ठादा वा स्सिर्षटी का बालन्हाऑरा मेरा नुदया ठादा वण लेपना रहोगा प्रेमन अख्मे घ्रभु को शारी कोई विवाद र corazón Sounds करे अपने प्रमू के चारे कोई बिबादा पड़िन उसकी राज को नहीं گूलूँ भाधत और को बाता मनं को कि अभु नहींदे लुट दमना को आपना दो पर्मानंद है क्या यह मेरा सुखा गिरे पर्मान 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 पर्मा वाहा आनद आनत घही लिंग जते मोड़ जय भेकर कमेन м Nós deep र Teshova लिए JON-7 जै भेड़ स्वागिमेन आनन घहाग लो जाइ आ अरम इंदक ज्लो लोगां with सब्कादे इस सेश्टी का वालन हारा मेरा रदय कराचाओगा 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 कि अजसेजिका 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 मेरा जिन शजना जो किस ड को जो हम लोरी खेर मेरा ज़र मेरा जो और मना कहसा कर दो कर दो कर दो कर दो चल को कर दो लो चुट स्क 고क वधिजे खelf कि बलुकान करता है कि अजसक अजस्द तर bull है कि बίक लगे र היरे कि अजस्ट में तर WR Deixa कि जस्ट जस्ट शीष के बहें कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 आल झाल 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 1st Peter झाल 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 आल झाल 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 झाल